Class tenth chapter four carbon and its compound. आपको पता ही है कि हमारे साइंटिस्ट 118 एलिमेंट अभी तक डिस्कवर कर चुके हैं, बट क्या आपको ये पता है कि 118 एलिमेंट्स में क्यों हम सिर्फ कार्बन एंड इट्स कंपाउंड को सेपरेटली एज अ चैप्टर पढ़ते हैं, even as a organic chemistry carbon compound as a एक सब्जेक्ट भी पढ़ते हैं। तो ये चीज़ जानने से पहले हम ये देखते हैं कि, uh, when your day begins you need Uh, so many things. It means breakfast, soap, uniform, food, fuel and all the things, uh, we use in our daily lives. तो क्या आप बता सकते हैं इन सारी चीज़ों में कॉमन क्या है? यस, इन सारी चीज़ों में कॉमन क्या है? इन सभी में हमारा कॉमन क्या है? कार्बन। अगर हम बात करें, अ, फ्यूल की, जो ये क्या है, अ, सिलेंडर में भरे जाते हैं, इनका, अ, उस गैस का नाम क्या है? CNG gas. CNG gas में जो हमारा कंपोजिशन होता है, जो कंपाउंड होता है, उसमें क्या होता है? ब्यूटेन, मतलब सी फोर एच टेन इसका फॉर्मूला है। तो ये ब्यूटेन, ब्यूटेन का फॉर्मूला है, तो इसमें क्या प्रेजेंट है? कार्बन। अगर हम फूड की बात करें तो जो भी कोई फूड खाते हैं, इवन रोटी हो गया, अ, इवन, अ, चावल हो गया, दाल हो गया, वेजिटेबल्स हो गया, फ्रूट हो गया, मिल्क हो गया, कर्ड हो गया, तो इन सभी के कंपोजिशन में क्या होता है? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। तो इन सभी के कंपोजिशन में सबसे ज़्यादा, अ, प्रेजेंट क्या होता है? सभी में क्या प्रेजेंट होता है? कार्बन। अगर हम मेडिसिन की बात करें तो इसमें भी कार्बन प्रेजेंट है। अगर हम प्लांट्स और एनिमल्स की बात करें तो इन दोनों में क्या प्रेजेंट है? कार्बन। तो ये दोनों में कार्बन कैसे प्रेजेंट है कि even plants and animal made up of carbon compound like protein, fat, carbohydrate, nucleic acid and many more things. When we talk about cells, तो पता है कि हमारी जो बॉडी है वो किससे बनी हुई है? सेल्स से बनी हुई है। सेल्स के अंदर क्या होता है? सेल्स के हमा-, अंदर हमारा साइटोप्लाज्म होता है और साइटोप्लाज्म में हमारा क्या होता है? न्यूक्लिक एसिड, और न्यूक्लिक, अ, जो मटेरियल है तो उसके अंदर क्या होता है? आरएनए, डीएनए। ये आरएनए डीएनए जो होता है, जो हेलिक्स स्ट्रक्चर है, तो ये कैसे एक दूसरे से कनेक्ट होता है? ये हो गया तुम्हारा, अ, हेक्सागोनल और पेंटागोनल के नोड्स जो बने होते हैं, वो हर नोड्स किससे बने होते हैं? कार्बन से बने होते हैं। तो ये क्या होते हैं? ऐसे प्रेजेंट होते हैं। ओके, तो उसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं कि अगर हम बात करें, अ, फोटोसिंथेसिस, तो फोटोसिंथेसिस के लिए carbon dioxide is more essential gas. किस लिए एसेंशियल है बेटा? For essential for synthesis of food, food को प्रिपेयर करने के लिए। Carbon dioxide, uh, carbon dioxide as a raw material चाहिए फोटोसिंथेसिस के लिए, और फोटोसिंथेसिस जब तक होगा नहीं तब तक ये ऑक्सीजन इवॉल्व नहीं करेंगे हमारे एटमॉस्फेयर में, जो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा क्या है, इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, तो इसमें भी देखिए कार्बन प्रेजेंट है। अगर मेडिसिन की तो बात कर ही चुके हैं, अगर हम डायमंड की बात करें तो डायमंड में हम क्या देखते हैं कि ये हमारा डायमंड है, तो डायमंड में क्या होता है कि ये भी पूरे कार्बन के प्योर एलोट्रॉप्स है। एलोट्रॉप्स में हमारा कार्बन प्रेजेंट होता है। ये बहुत ज़्यादा हार्डेस्ट सब्सटेंस है जो अभी तक डिस्कवर किया जाता है। ये इतना ज़्यादा हार्ड है कि अगर हम इसको पत्थर हो गया या फिर मिरर हो गया तो ये जो है ड्रिल करने के काम आता है। इसको हम क्या कर सकते हैं कि स्टोन हो गया या फिर हमारा मिरर हो गया या ग्लासेस हो गए, इसको क्या कर सकते हैं हम तोड़ सकते हैं ड्रिल करने के लिए। एज अ ड्रिलिंग मशीन के का जो आगे का नोक होता है ना, इसमें डायमंड भी लगा होता है और ये सबसे ज़्यादा हार्डेस्ट सब्सटेंस है। क्यों हार्ड सब्सटेंस है ये आगे आने वाले वीडियो में बताएंगे। अगर हम ग्रेफाइट की बात करें तो ग्रेफाइट का structure as a carbon carbon के लेयर के फॉर्म में होता है। तो इसका यूज़ हम पेंसिल में करते हैं क्योंकि जब हम ये इसको कॉपीज़ में लिखते हैं तो ये क्या है, लेयर होने की वजह से इसकी लेयर जो है वो कॉपी में उतरती चली जाती है। ये जो है बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, जिसकी वजह से ये इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस होने के, मूव होने की वजह से इसमें इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है और इसका यूज़ हम एनोड और कैथोड भी बनाने में क्या करते हैं, करते हैं। तो आपको दे, आ, देख आपको आपको दिख ही गया होगा कि कितना ज़्यादा ये इम्पोर्टेंट है। अगर हम फ्यूल की बात करें तो कार्बन का जो कंपाउंड है ये फ्यूल के लिए सबसे ज़्यादा यूज़ है। बिना फ्यूल के बहुत ज़्यादा, बिना फ्यूल के लाइफ सर्वाइव करना इम्पॉसिबल है। अगर हम बात करें petroleum, coal, diesel, natural gas, CNG, these are the CNG, these are the use for running vehicle and heavy machine. Heavy machine और सभी के लिए पेट्रोलियम जो है, ये सारे जो आ, हमारे चीज़ें हैं बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट और ये सारे फ्यूल्स में सबसे ज़्यादा प्रेजेंट क्या होता है, कार्बन, क्योंकि कार्बन जो है ऑक्सीजन से रिएक्ट करके CO2 gas produce करता है और CO2 gas जो है वार्म गैस है जो चीज़ों को आगे बढ़ाने में, बैटरी को रन कराने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। अगर हम मेकअप के सामान को देखें तो मेकअप के सामान में ये जितनी भी हमारी स्लिपरी प्रोडक्ट है एज अ वैक्स, तो वैक्स में भी क्या प्रेजेंट होता है, कार्बन। और कार्बन का जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स है वो कहाँ से आता है, हमारे पेट्रोलियम से आता है। पेट्रोलियम से इसको क्या करते हैं, इसको इसको निकाल के सारे जो हमारे ब्यूटी प्रोडक्ट है एज अ क्रीम हो गया, लिपस्टिक हो गया, नेल पॉलिश हो गया, काजल हो गया, ये सभी में अब क्या प्रेजेंट होता है, कार्बन। अगर हम और भी दूसरे मटेरियल की बात करें तो जितने भी प्लास्टिक प्रोडक्ट हैं, प्लास्टिक प्रोडक्ट में हमारा कंटेनर हो गया, हमारे जितने भी टॉयलेट के कवर मटेरियल्स हो गए, ब्यूटी प्रोडक्ट के जितने भी कंटेनर हो गए, टीवी के मटेरियल में जो भी हमारा प्लास्टिक यूज़ होता है, तो ये सारे प्लास्टिक प्रोडक्ट में कॉम्ब हो गया, ब्रश हो गया, सभी में प्लास्टिक मटेरियल कार्बन प्रेजेंट है। अगर हम इलेक्ट्रिक वायर की बात करें, केबल की बात करें, तो ये इंसुलेटर है, तो इंसुलेटर सारे पीवीसी हो गया, ये सारे इंसुलेटर में कार्बन प्रेजेंट होता है। Wooden material as a bed की बात करें, अगर हम टेबल की बात करें, चेयर की बात करें, अगर हम इवन घर की बात करें, तो ये सभी वुडन मटेरियल से सारी चीज़ें बनाई जाती हैं। इवन पेपर हो गया, पेन हो गया, पेंसिल हो गया, इन सभी में कार्बन प्रेजेंट है। रबर हो गया, प्लास्टिक बैग हो गया, तो ये सब में भी कार्बन प्रेजेंट है। अगर हम बात करें क्लिनजिंग मटेरियल, सोप, डिटर्जेंट, ये भी क्या है, कार्बन से प्रेजेंट हो, इसमें भी क्या होता है, कार्बन प्रेजेंट होता है। तो
We have seen that the use of carbon compound is limitless and how important carbon in all living. हर एक दिन हम 95 carbon compound daily use कर रहे हैं, डायरेक्टली या फिर indirectly. So that is why we study carbon and its compound separately as a chapter. यही रीज़न है कि इसको हम as a, separately as a chapter पढ़ रहे हैं। तो ये था part-1। आगे का पार्ट देखने के लिए आप लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और करना ना भूलें। Thank you, thank you so much for watching my video.